तो एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि सीकमी सेजी को टॉर्चर कर रही होती है। वहीं पर सेजी सीकमी से पूछ रहा होता है कि आखिर वह कौन है और वह सेजी से क्या चाहती है। तभी वहाँ पर एक दीवार को तोड़कर आकने आ जाती है और सेजी को बताती है कि सीकमी उसकी कज़न सिस्टर है। अब वहाँ पर आकने को देखकर सेजी और भी ज़्यादा डर जाता है और बोलने लगता है कि आकने जो सोच रही है वह सेजी वहाँ पर नहीं कर रहा है। और तभी आकने सीकमी पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, पर सीकमी आकने के सभी अटैक को डॉज कर लेती है और सीकमी से फाइट करते करते आकने देखती है कि उसके हाथ से चाकू गायब हो जाता है। अब सीकमी बोलती है, आकने क्या तुम भूल गई, मेरी स्पेशलिटी स्टीलिंग है। अब आकने देखती है कि उसका चाकू सीकमी के हाथ में होता है। आकने अब और भी चाकू निकालने की कोशिश करती है, पर वह सभी चाकू पहले ही सीकमी ने स्टोल कर लिए होते हैं। और तभी आकने अपने हेयर बैंड में से एक ब्लेड निकालकर उसे सीकमी पर अटैक करके उसका हाथ काट देती है। अब यह देखकर सीकमी काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और बोलती है कि मैं हमेशा से तुमसे इस तरह फाइट करना चाहती थी, तो अब मेरी बारी है। और अब सीकमी दोबारा उस चिपचिपी चीज़ का यूज़ करके वहाँ पर आकने को भी बांध देती है। अब सीकमी बोलती है, आकने अब तुम्हें देखकर मुझे बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि अब तुम पहले से काफ़ी कमज़ोर हो चुकी हो। बचपन में जब भी हम दोनों फाइट किया करते थे तुम मुझे बराबर की टक्कर दिया करती थी, पर अब तुम पहले से भी कहीं ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी हो। अब सीकमी बोलती है कि वह हमेशा से ही आकने से डेडली बैटल करना चाहती थी, पर वह हमेशा इस बात को लेकर डरती थी कि कहीं वह अपनी पावर का यूज़ करके आकने को मार ना दे। पर अब आकने इमॉर्टल हो चुकी है, तो अब उसे इस बात के लिए परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। अब यह सब सुनकर वहाँ पर आकने को काफ़ी गुस्सा आ रहा होता है। यह देखकर सीकमी बोलती है, जब तुम गुस्सा होती हो तब काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगती हो, पर तुम्हें उदास देखने में मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है और मुझे लोगों से चीज़ें स्टील करना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो तब तुम्हें कैसा फील होगा जब मैं तुमसे सेजी को छीन लूँगी। अब यह सुनकर वहाँ पर आकने काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और तभी वहाँ पर यूजू आ जाती है और आकने को इस हालत में देखकर वह उसे बचाने के लिए सीकमी के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। अब सीकमी हंसते हुए बोलती है, तुम काफ़ी बड़ी हो गई हो यूजू, पर तुम मेरे सामने कांप क्यों रही हो? क्या तुम अभी भी मुझसे डरती हो? अब सीकमी यूजू को छूने की कोशिश करती है, पर तभी उसे यूजू की सील्ड से झटका लगता है। अब यह देखकर सीकमी बोलती है, तो अब तुमने अपने पावर को थोड़ा बहुत कंट्रोल करना सीख लिया है, तो मैं तुमसे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुई यूजू, क्योंकि अब आकने काफ़ी ज़्यादा वीक हो गई है। और तभी वहाँ पर सेजी उस चिपचिपी चीज़ से आज़ाद हो जाता है और बोलता है कि सीकमी तुम उन दोनों को अकेला छोड़ दो। तभी सीकमी बोलती है, मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम इतनी जल्दी उससे आज़ाद हो जाओगे। और अब सीकमी सेजी की ओर आगे बढ़ने लगती है। तभी आकने बोलती है कि अगर सीकमी ने सेजी को हाथ भी लगाया तो वह सीकमी को जान से मार देगी। सीकमी बोलती है, मैं भी तो यही चाहती हूँ। तभी सेजी बोलता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा, तुम सभी कज़न सिस्टर हो, पर फिर भी तुम एक दूसरे को मारना क्यों चाहती हो?
अब सीकमी बोलती है तो आकने और यूजू ने तुम्हें क्या इस बारे में कुछ नहीं बताया? सेजी बोलता है किस बारे में? और अब यह सुनकर वहाँ पर सीकमी हंसने लगती है और बोलती है कि अगर उन्होंने तुम्हें कुछ नहीं बताया तो मैं तुम्हें सब कुछ बताती हूँ। और तभी आकने बोलती है, नहीं, तुम सेजी को उस बारे में कुछ भी नहीं बताओगी, क्योंकि आकने नहीं चाहती कि सेजी उसे हेट करे। अब आकने को यह बोलते हुए देखकर सीकमी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि आखिर यह तुम क्या बोल रही हो? मैंने जितना सोचा था तुम उससे भी कहीं ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी हो। मैं जिस आकने को जानती थी वह कभी भी रोती नहीं थी, पर तुम पूरी तरीके से बदल चुकी हो। तभी सीकमी अपने हाथ से कील निकालती है और बोलती है कि उसे पता है कि वह आकने को कैसे नॉर्मल कर सकती है और अब वह तेज़ी से सेजी की ओर उसे मारने के लिए आगे बढ़ने लगती है और उसी वक्त वहाँ पर गुरी आ जाती है। अब गुरी को देखकर वहाँ पर सीकमी रुक जाती है। अब गुरी बोलती है कि वह सब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वह उन्हें हर जगह ढूंढ रही थी। और तभी वह सेजी के हाथ में लगे हुए चोट को देखकर बोलती है कि सेजी को यह चोट कैसे लगी। पर तभी सीकमी भागते हुए गुरी के पास जाती है और बोलती है कि उसने गुरी को काफ़ी ज़्यादा मिस किया, पर गुरी उसे नहीं पहचानती है। अब सीकमी उसे बताती है कि वह सीकमी है और अब वह अपना विग दोबारा पहनकर दिखाती है, जो देखकर गुरी काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और बोलती है तो तुम्हें भी कॉस्प्ले करने का शौक है, बिल्कुल मेरी तरह, तुम बिल्कुल मेरी तरह हो। अब सीकमी गुरी से माफ़ी मांगती है और बोलती है कि उसने उस वक्त यूजू और आकने को उसके बारे में कुछ भी नहीं बताने दिया था, क्योंकि वह अपनी कज़न सिस्टर को सरप्राइज देना चाहती थी। यह सुनकर गुरी काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। अब सीकमी उसे लव फोन दिखाते हुए बोलती है कि क्या गुरी उसे बताएगी कि इसे यूज़ कैसे करते हैं। अब सेजी गुरी को रोकने लगता है, पर तभी सीकमी दोबारा उस चिपचिपी चीज़ का यूज़ करके वहाँ पर सेजी को बांध देती है। अब गुरी लव फोन को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। सीकमी उसे बताती है कि गुरी ने उसे गिरा दिया था, पर सीकमी को वह मिल गया। तो अब गुरी उसे बताए कि इस लव फोन को कैसे यूज़ करते हैं। तभी गुरी बोलती है, पर इस फ़ोन का यूज़ बस एंजल्स ही कर सकते हैं, तो फिर तुम अपने क्रश का नाम मुझे बताओ, मैं तुम दोनों को कपल बना देती हूँ। अब गुरी सीकमी के क्रश का नाम पूछती है, जिस पर सीकमी उसे बताती है कि उसे अपने क्रश का नाम स्टार्टिंग से ही पता था, पर वह उसका नाम उन सभी को बताने से शर्मा रही थी। और सच बात तो यह है कि वह सेजी से प्यार करती है और तो और वह आकने और यूजू को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है। तो फिर गुरी सीकमी का भी नाम अपने ग्रुप में शामिल कर ले। वहीं सीकमी सोच रही होती है कि एक बार लव फोन में उसका नाम लिख जाने के बाद उसे भी एंजल ब्लेसिंग्स मिल जाएगी और वह भी इमॉर्टल हो जाएगी, जिसके बाद उसे और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। वहीं पर सेजी सोच रहा होता है गुरी बहुत बड़ी बेवकूफ़ है और अब यह पता चलते ही वह बिना सोचे समझे सीकमी का नाम भी उन सभी के नाम के साथ लिख देगी। अब सीकमी गुरी को उसका भी नाम उनके साथ लिखने के लिए बोलती है और तभी गुरी उसे मना कर देती है। सीकमी बोलती है, यह तुम क्या बोल रही हो? अब गुरी बोलती है कि वह सीकमी के अंदर थोड़ा सा भी लव फील नहीं कर पा रही है, इसीलिए वह उसका नाम नहीं लिखेगी। सीकमी बोलती है कि तुम यह क्या बोल रही हो? अब गुरी बोलती है, जब उसने आकने और यूजू से इस बारे में पहली बार बात की थी तो उसे उन दोनों के अंदर लव फील हुआ था, पर सीकमी का हार्ट पूरी तरीके से खाली है।
अब सीकमी बोलती है तो तुम मेरा नाम उसमें नहीं लिखोगी तो मेरे पास कोई और चॉइस नहीं है। और अब सीकमी गुरी पर अटैक करने वाली ही होती है कि तभी उसके पास किसी का कॉल आ जाता है। कॉल पर आकने की मॉम होती है। अब आकने की मॉम सीकमी को किसी काम से बुलाने लगती है, जिस बात पर सीकमी उन्हें मना नहीं कर पाती। और अब सीकमी वहाँ पर सभी से बोलती है कि अभी उसे यहाँ से जाना होगा, पर वह वापस आएगी और दोबारा उन सभी के साथ गेम खेलेगी। और अब जाते हुए सीकमी आकने और यूजू से बोलती है कि उनके पास जितनी भी प्रेशस चीज़ें हैं वह सेजी के साथ वह सभी चीज़ें उनसे छीन लेगी। अब सीकमी वहाँ से चली जाती है। वहीं पर इन सबसे सेजी की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती है। अब आकने सेजी को अपनी गोद में लिटा लेती है और बोलती है कि सेजी उसे माफ़ कर दे, क्योंकि आकने ने सेजी को भी अपनी फैमिली प्रॉब्लम में इन्वॉल्व कर लिया है। सेजी बोलता है कोई बात नहीं, इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। और अब वहाँ पर आकने गुरी को सीकमी की बात ना मानने के लिए thanks करती है, जो सुनकर गुरी को काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है, क्योंकि आकने ने आज से पहले उससे इतने अच्छे से कभी बात नहीं किया था। अब आकने सेजी से कुछ बोल रही होती है, पर सेजी कोई जवाब नहीं देता। अब गुरी आगे आती है और बोलती है कि डॉक्टर गुरी यहाँ पर पेशेंट को चेक करेगी। और अब गुरी पेशेंट को चेक करती है तो सेजी वहाँ पर मर चुका होता है। अब हमें दिखाया जाता है कि सेजी मरने के बाद हेवन में आ चुका होता है और अब यह सब देखकर सेजी को बहुत अजीब लग रहा होता है और अब वह काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। तभी उसके पास कॉर्ली आता है। अब कॉर्ली का रियल फॉर्म देखकर वहाँ पर सेजी और भी ज़्यादा घबरा जाता है। अब वहाँ पर सेजी कॉर्ली से पूछता है कि आखिर यहाँ पर क्या चल रहा है। अभी थोड़ी ही देर पहले वह वहाँ पर आकने और गुरी से बात कर रहा था, पर अभी वह यहाँ पर क्या कर रहा है और वह मर कैसे सकता है, क्योंकि वह तो इमॉर्टल है। कॉर्ली बोलता है कि वह उसे सब कुछ एक्सप्लेन करेगा, पर इससे पहले सेजी को गॉड से मिलना पड़ेगा। अब कॉर्ली सेजी को लेकर गॉड के घर के सामने आता है और बोलता है कि इस दरवाजे के उस पार गॉड रहते हैं, जो देखकर सेजी को काफ़ी अजीब लगता है और वह बोलता है कि यह तो एक नॉर्मल डोर है। अब सेजी उस डोर को खोलकर उसके अंदर जाता है तो वह एक लिविंग रूम में पहुंच जाता है, जो देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है। अब सेजी और कॉर्ली अंदर आते हैं, पर वहाँ पर कोई भी नहीं होता। अब कॉर्ली बोलता है थोड़ी देर पहले कामी यहीं पर था, पर अब वह कहाँ चला गया। सेजी बोलता है तो यह कामी पर्सन गॉड है। और अब हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पर रूफ के ऊपर एक पर्सन लटक कर उन दोनों को देख रहा होता है और तभी वह पर्सन वहाँ से नीचे गिर जाता है। अब कॉर्ली बोलता है गॉड कामी, आखिर आप वहाँ पर करना क्या चाहते थे। यह सुनकर सेजी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और बोलता है तो यह पर्सन गॉड है। अब कामी बोलता है मैं यहाँ पर सेजी को बस सरप्राइज़ करना चाहता था। अब सेजी को देखते ही कामी उसे गले लगा लेता है और बोलता है कि वह काफ़ी लंबे टाइम से सेजी से मिलना चाहता था। वहीं सेजी कामी से काफ़ी फॉर्मली बात कर रहा होता है, जिस पर कामी बोलता है सेजी को उससे फॉर्मली बात करने की कोई ज़रूरत नहीं, वह कामी को डैड बोल सकता है। अब कॉर्ली सेजी को बताता है कि कामी कोई और नहीं बल्कि गुरी का फादर है और गुरी का फादर ही गॉड है। वहीं अर्थ पर सेजी को मरा हुआ देखकर आकने काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है।
और उसे उठाने की कोशिश कर रही होती है। वहीं पर यूजू सोच रही होती है कि कल उसकी वजह से सेजी को कोल्ड हो गया था, क्योंकि उसने सेजी को मारकर रिवर में गिरा दिया था। तो क्या उसकी वजह से सेजी आज यहाँ पर मर गया? वहीं पर आकने बोल रही होती है, अगर सेजी थोड़ी देर में नहीं उठा तो वह अपने आप को भी मार लेगी। तभी गोरी बोलती है कि उसके पास एक आइडिया है, जैसे स्टोरीज में किसी स्लीपिंग प्रिंसेस को किस करके प्रिंस उठाता है, वैसे ही उन सभी को सेजी को किस करके उठाना होगा। यह सुनते ही आकने सेजी को किस करने लगती है, पर वह नहीं उठता है। अब गुरी बोलती है, सेजी उसके किस से नहीं उठा तो अब गुरी उसे किस करके उठाएगी। यह सुनते ही आकने काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और बोलती है कि वह गुरी को सेजी को किस करने नहीं देगी। अब गुरी बोलती है, अगर उसने सेजी को किस नहीं किया तो सेजी नहीं उठेगा। आकने बोलती है, ठीक है तो मैं उस तरफ़ देखती हूँ, तब तक तुम सेजी को किस कर लो। और अब गुरी सेजी को किस करने जा ही रही होती है कि तभी आकने उसके सर में चाकू मार देती है। वहीं दूसरी ओर कामी सेजी को हेवन में गुरी को वह वीडियो दिखा रहा होता है, जिसमें गुरी सिकिमी से बात कर रही होती है। और अब कामी बोलता है कि उसने आज से पहले गुरी को ऐसे एक्ट करते हुए कभी नहीं देखा। और तभी टियारा वहाँ पर उनके लिए टी लेकर आती है। अब टियारा को देखकर सेजी पूछता है कि वह यहाँ पर क्या कर रही है, जिस पर टियारा बोलती है वह एक एंजल है तो वह हेवन में ही होगी ना। और तभी वहाँ पर सेजी कामी से गुरी की मदर के बारे में पूछता है, जो सुनते ही कामी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो जाता है। अब टियारा सेजी को बताती है कि गुरी की मॉम ने कामी को बहुत पहले छोड़ दिया था, क्योंकि गुरी की मॉम ने कामी को उसे चीट करते हुए पकड़ लिया था और इसीलिए उसने कामी को डिवोर्स दे दिया। कामी बोलता है, मैंने उसे चीट नहीं किया, बल्कि यह बात है कि मैं सबको पसंद करता हूँ। वहीं सेजी बोल रहा होता है कि तो इसका मतलब यह है कि गॉड एक चीटर है। अब टियारा सेजी को बताती है कि कामी ने सेजी को यहाँ पर टेम्परेरी बुलाया है, जिससे वह सेजी से गुरी के बारे में कुछ बात कर सके। अब कामी बोलता है, सेजी, तब तुम क्या करोगे जब तुम्हें पता चलेगा कि मेरे बाद गॉड गुरी बनने वाली है? यह सुनकर सेजी को काफ़ी अजीब लगता है और वह बोलता है कि कामी गॉड की पोजीशन के लिए किसी और को चुन ले। कामी बोलता है वह ऐसा नहीं कर सकता है, क्योंकि उसके बाद गुरी को ही गॉड बनना होगा। यह सुनकर सेजी काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और बोलता है कि अब दुनिया खतरे में है। तभी टियारा बोलती है, अगर इस दुनिया को कामी हैंडल कर सकता है तो गुरी भी इसे हैंडल कर ही लेगी। अब कामी बोलता है, पर गॉड बनने से पहले गुरी को एक चीज़ सीखना होगा जो उसे बस तुम सिखा सकते हो। सेजी बोलता है, क्या? कामी उसे बताता है कि उसे गुरी को लव के बारे में सिखाना है। गुरी को सभी चीज़ों के बारे में पता है, पर उसे लव के बारे में कुछ भी नहीं पता। और यही सीखने के लिए मैंने उसे एक क्यूपिड का काम दिया, जिससे वह लव के बारे में कुछ सीख सके। पर वह बिना कुछ काम किए इधर उधर भागती रहती है और जब देखो तब मेल कपल्स बनाती रहती है। पर फिर मैंने देखा कि गुरी को तुम में इंटरेस्ट है और वह वह सभी काम करती है जो तुम उससे करने के लिए बोलते हो। तो वह सेजी से रिक्वेस्ट करता है कि सेजी गुरी को लव के बारे में सिखाए। और तभी वहाँ पर एक पर्सन की एंट्री होती है और वह बोलता है कि तुम हमेशा चीज़ों को काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बनाते रहते हो कामी।
और अब तुम गुरी को लव के बारे में सिखाने के लिए एक ह्यूमन से रिक्वेस्ट कर रहे हो। मेरी बात मानो, तुम्हें गुरी को गॉड नहीं बनाना चाहिए। और अब उस पर्सन को वहाँ पर देखकर कॉर्ली और टियारा काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं। अब सेजी बोलता है, तुम कौन हो? अब वह पर्सन बोलता है, मैं कामी का एक पुराना दोस्त हूँ, मेरा नाम माओ है और तुम मुझे डेविल के नाम से जानते हो। यह सुनकर सेजी डर जाता है। अब माओ सेजी को पकड़कर बोलता है, तो तुम गुरी के बॉयफ्रेंड हो, पर तुम में मुझे कुछ भी स्पेशल नहीं दिख रहा। मेरी बात मानो तो तुम इन सब चक्करों से दूर रहो। अभी तुम यंग हो तो अपनी लाइफ बिना किसी प्रॉब्लम के जियो, क्योंकि इन प्रॉब्लम्स में फंसने के बाद तुम यहाँ से कभी बाहर नहीं निकल पाओगे। तभी कामी बोलता है, तुम सेजी को डराने की कोशिश मत करो, हम सभी को पता है कि तुम गुरी को अपने साथ ले जाना चाहते हो, पर मैं यह नहीं होने दूंगा। माओ बोलता है, तुम्हें इतना एक्साइटेड होने की कोई ज़रूरत नहीं, पर तुमने बिल्कुल सही कहा, मैं गुरी को हमारे साथ मिलाना चाहता हूँ, क्योंकि गुरी की जैसी पर्सनैलिटी है वह गॉड नहीं बल्कि डीमन बनेगी। और गुरी हेल के अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और उसके सभी काम भी डीमंस वाले हैं, तो उसे डीमन ही बनना चाहिए। और अब इस बात को लेकर वहाँ पर माओ और कामी फाइट करने लगते हैं। तभी सेजी बोलता है, पर मेरे ख्याल से गुरी को इन दोनों ही कामों में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। अब यह सुनकर वह दोनों शांत होते हैं और बोलते हैं, हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, अभी वह इन दोनों में से कोई भी काम करना नहीं चाहती है, तो हमें इंतज़ार करना होगा कि उसका इंटरेस्ट इन दोनों में से किस काम में जाता है। और अब कामी वहाँ पर सेजी को गुरी का ध्यान रखने के लिए बोलता है और तभी वहाँ पर एक अलार्म बजता है, जो देखकर कामी बोलता है, सेजी अब तुम्हें यहाँ से वापस जाना होगा और अगर तुम अभी वापस नहीं गए तो तुम कभी भी वापस नहीं जा पाओगे। सेजी बोलता है, ठीक है। कामी बोलता है, और तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं ध्यान रखूंगा कि कोई भी डीमन तुम्हें परेशान ना करे। और अब कामी सेजी को वापस भेज देता है। वहीं दूसरी ओर आकने गुरी को अपने चाकुओं से फेंक फेंक कर मार रही होती है और उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रही होती है। वहीं खड़ी यूजू सोच रही होती है कि क्या अब उसे सेजी को किस करना चाहिए, क्या पता उसके किस करने से सेजी उठ जाए। और अब यूजू सेजी को किस करने जा ही रही होती है कि तभी सेजी चिल्लाते हुए उठ जाता है और अब वहाँ पर यूजू और सेजी आपस में टकरा जाते हैं। अब सेजी को ठीक देखकर आकने उसके पास भागती हुई आती है और उसे गले लगा लेती है। अब गुरी सेजी के पास आती है और उसे पूछती है कि तो हेवन कैसा था। सेजी बोलता है, तो तुम्हें इस बारे में पहले से ही पता था। गोरी बोलती है, हाँ, क्योंकि सेजी इमॉर्टल है और वह मर नहीं सकता, तो उसे लगा ही था कि उसके डैड ने सेजी को बुलाया होगा। अब आकने गुस्सा होते हुए बोलती है, तो तुम इतनी देर से हमारे साथ खेल रही थी। गोरी बोलती है, हाँ तुमने बिल्कुल सही कहा, पर अब सब कुछ ठीक हो चुका है तो अब हमें घर जाना चाहिए। वहीं सेजी सोच रहा होता है कि गोरी को कोई चीज़ समझा पाना सच में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, तो फिर वह गोरी को लव के बारे में कैसे समझाएगा। और यहीं पर यह एपिसोड ख़त्म हो जाता है।